मुझे और जानना सर सुंदरकांड के बारे में। ये आपने भक्ति की बात करी है, जो I feel कि एक बेस होता है इन सारी चीज़ों का। अगर दिल में भक्ति नहीं है तो फिर पाठ करके, कथा सुन के, मंत्र जाप करके कुछ फ़ायदा नहीं। पहले भक्ति होनी चाहिए, प्यार होना चाहिए भगवान से। पर स्पेसिफिकली मान लो कि हमारे सारे ऑडियंस मेंबर्स के दिलों में प्यार है हनुमान जी के लिए, राम जी के लिए। इसके बाद मैं जानता हूँ कि हर किसी को Hanuman chalisa पता है, हर कोई Hanuman chalisa सुनता है, पर सुंदरकांड में एक अलग पावर होता है। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि शुरुआत कहाँ से करते हैं, क्योंकि 13 साल के बच्चे भी ये पॉडकास्ट सुनते हैं, तो अगर उन्हें सुंदरकांड की शुरुआत करनी है, बस पाठ पढ़ना या गाना भी है, जापना है, आप बताइए।
देखिए, सुंदरकांड जब मैं करता हूँ और माना हजारों की भीड़ बैठी है, तो जरूरी नहीं है कि वहां सब पाठ कर रहे होते हैं, सुन बहुत लोग रहे होते हैं।
जी।
कभी कभी हमें पाठ से ज्यादा सिर्फ श्रवण करने में बहुत आनंद आता है, आंख बंद करके, हालांकि हम उसको चाहे जानते भी हैं लेकिन तो भी ना बोले, उसका रस लेना, आनंद लेना। तो सुंदरकांड के लिए तुलसीदास जी बता रहे हैं, मैं क्या बताऊं आपको। देखिए, जब सुंदरकांड विराम होता है, जो भी यूथ सुनेगा इसको, जो भी सुन रहे हैं, उसमें तुलसीदास जी अब सुंदरकांड विराम कर रहे हैं लास्ट बिल्कुल, तब कह रहे हैं, सकल सुमंगल दायक रघुनायक गुणगान, गुणगान गुणगान। क्या करता है सुंदरकांड? सकल सुमंगल, मंगल नहीं, मंगल में अमंगल होने की संभावना है। हर शुभ लाभ नहीं होता और हर लाभ भी शुभ नहीं होता, ऐसे ही हर मंगल भी मंगल नहीं होता। लेकिन सुंदरकांड मंगल नहीं देता। राम जी मंगल भवन अमंगलहारी है, हनुमान जी मंगल मूर्ति मारुति नंदन है। यहाँ मुंबई में गणपति बप्पा को कहा जाता है जय देव जय देव जय मंगल मूर्ति, माँ भगवती जगजननी आदि शक्ति जगदम्बा या देवी सर्वमंगल मांगल्ये। तुलसीदास जी की रामचरित मानस मंगल करणी कलिमल हरणी तुलसी कथा रघुनाथ की, सब कुछ मंगल है। लेकिन सुंदरकांड में क्या शब्द प्रयोग किया? सकल मंगलदायक नहीं, सुमंगलदायक। मंगल नहीं, सुमंगल। रघुनायक गुणगान, तुलसीदास जी ने लिखा रघुनायक गुणगान। किसी ने कहा बाबा इतनी 7 कांड की मानस लिख दी, एक हनुमान जी के हिस्से में आया, उसमें भी लिख दिया रघुनायक गुणगान। जब सुंदरकांड हनुमान जी का है तो आपको लिखना चाहिए सकल सुमंगलदायक श्री हनुमत गुणगान। तुलसीदास जी ने कहा मैं आपकी बात समझ रहा हूं, लेकिन मेरी बात भी समझो। हनुमान जी एक ऐसे परम साधु हैं, एक ऐसे परम देव हैं जो निज गुण श्रवण सुनत सकुचाई, जो अपने गुणों को सुनकर सुकुच जाते हैं। मैं आपको कहूँ अरे वाह रणवीर जी आप तो, और उस समय आप यानी कि अपने गुण को सुनकर सकुच आ जाए, आपकी कोई प्रशंसा करे आप फूल जाए, अरे इतना ही नहीं और भी है। लेकिन हनुमान जी की आप तारीफ करो। मैं कहता रहता हूँ जब सुंदरकांड शुरू करता हूँ उससे पहले गाता हूँ श्री रामचंद्र कृपालु भजमन, तो कहता हूँ कि आप हनुमान जी के मंदिर में जाएं और बार बार जाकर कहो जय हनुमान जय हनुमान जय हनुमान जय हनुमान, सुनेंगे ही नहीं। एक बार कह दो जय सिया राम, कितनी भी भीड़ लगी हो पंडित जी को भी कहेंगे यार इस बंदे को थोड़ा रोक लो,
<laughs> जय सिया राम।
जय सिया राम। क्यों? उसने मेरे मन की बात कह दी।
जी।
देखो ये कई उदाहरण है। हनुमान जी को उनकी तारीफ करोगे, उनकी प्रशंसा करोगे तो चुप हो जाएंगे। जैसे सुंदरकांड से पहले किष्किंधा कांड का अंतिम दोहा गाया जाता है, तब सुंदरकांड शुरू करते हैं। ये संतों का नियम है। आज भी जहां भी सुंदरकांड होता है तो किष्किंधा कांड का अंतिम दोहा, वहां स्टार्टिंग क्या है? हनुमान जी तो सब भूले बैठे हैं अपनी शक्ति। सबसे पहले बूढ़े जामवंत, बलि बांधत प्रभु बाड़ियो, सोतन बरनी न जाई, उभय घरी मादिनी, सात प्रदक्षिण धाई। संपाति ने कह दिया कि जो ना गई सत जो जन सागर, जो ये सागर लांग जाएगा वही सीता को पालेगा। मैंने देख लिया, मैं देखा हूं तुम ना ही गीधई दृष्टि अपार, बूढ़ भयउ न त करतउ कछुक सहाय तुम्हार। अब मैं बूढ़ा हो गया, नहीं तुम्हारी सहायता कर देता। अब तुम देखो भाई, मैंने तुम्हें पॉइंट बता दिया कि वो बैठी है पेड़ के नीचे। अच्छा पहचान बताओ कि वो सीता ही है। बोले इसलिए सीता है क्योंकि वो हरी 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 जप रही है। सब समझ गए, पक्का हो गया। अब जाए कौन? जामवंत ने तो हाथ खड़े कर दिए। क्या कह दिया? जब भगवान वामन का अवतार लेकर के आए थे, मैंने 2 घड़ी में भगवान की 7 प्रदक्षिणा करी। अब ये पास्ट की बातें हो रही हैं, खड़े हैं समुद्र के तट पर, करना अब क्या है प्रभु, अब क्या कर सकते हो जामवंत जी? बोले अब तो नहीं जा सकता। जैसे हमारे बूढ़े बुजुर्ग, अरे तुम जानते हो मैं पे 1 क्विंटल की चीनी की बोरी रख के यहां से शाहदरा चला जाता था, जैसे हमारे लोग कहते हैं। तो अब क्या करता, अब नहीं, सब कह रहे बंदर भालू, अब बताओ ना, सागर पार तो अब जाना है। उसी टाइम देखा एक निकल करके आया, कौन? बाली का बेटा अंगद। हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ। अंगद कहीं जाऊं मैं पारा, ओहो, सबने वीरों ने बंदरों ने कहा वाह वाह वाह, जय हो अंगद महाराज की। अंगद ने सोचा बोल तो दिया, अब गड़बड़ है। अंगद ने कहा पूरी बात सुनो। क्या? जिय संशय कछु फिरती बारा, लौट कर नहीं आ सकता। तो भाई तेरा जाने का क्या फायदा, लौट कर नहीं आ सकता था। अब ऐसे बंदरों ने अपनी अपनी शक्ति ऐसी झूठी यहाँ की। तो जामवंत बूढ़े एक्सपीरियंसवान थे, सबसे बूढ़े, वो समझ गए ये सब डींगे मार रहे हैं, करना किसी को कुछ नहीं है, ना जाना है किसी को, ये सब ऐसे ही बस। तब देखा जामवंत जी ने ऊपर से आवाज आ रही है, राम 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 राम। नजर उठा करके देखा श्री हनुमान जी बैठे। मैं आपको आज वो स्वरूप देने के लिए लाया हूं हनुमान जी का। मेडिटेशन करते हुए सब कुछ करता है लेकिन आदमी चुप बैठा रहता है, मौन बैठे, लेकिन आवाज आ रही है निरंतर, राम नाम नहीं छूट रहा। चाहे मौन में हो तब भी राम, चाहे पराक्रम में हो तब भी जय श्री राम, चाहे किसी पर मोटिका का प्रहार हो रहा है तब भी राम, और किसी को प्रेम से मिल रहा है तो भी जय सिया राम। और जीवन में ऊंचाई मिल रही है, जिस तल पर खड़े होकर के हनुमान जी ने छलांग लगाई लंका जाने के लिए, तो इतनी ऊंचाई पर गए जैसे प्लेन एकदम जाता है और जाकर फिर लड़खड़ाता है ना, उसको संभालता, बैलेंस करता है। तो हनुमान जी ऊपर जाते क्या करते हैं, बार बार रघुवीर संभारी। यानी कि जितनी ऊंचाई जीवन में मिलती जाए उतना राम नाम का भजन बढ़ाते जाओ, उतना राम राम बढ़ाते जाओ। वहां जाकर अगर बैलेंसिंग बिगड़ गई, राम नाम छूट गया, तो फिर वो वहीं आ जाओगे ऊपर से।
जी, इसलिए मेरे राम की कृपा से सब काम हो रहा है।
हाँ <laughs> बिल्कुल, ये सुना आपने भजन।
ऑफ कोर्स मैं बहुत बड़ा फैन हूँ आपका।
<laughs> तो मैं आपसे कह रहा था, अब राम राम राम, सदा राम रामेति रामामृतंते, हनुमान जी का स्वभाव, सदा राम मानंद निष्कंद कंदम नमंतम पिबंतम हसंतम सुजंतम हनुमंत राम मंतर भजंतम नितांतम।
जी जी।
एकांत में हो तब भी राम, मस्ती में हो तब भी राम। लेकिन अब देखो समुद्र पार जाना है, राम जी ने मुद्रिका दी है, वो भी उन्हीं के जनेऊ में है। जो मुद्रिका देनी है सीता जी को वो भी उनके पास है, और वही बंदा राम जप रहा है। जामवंत ने देखा और क्या बोले, पवन तनय बल पवन समाना। तारीफ शुरू करी, प्रशंसा, जो मैं आपसे कह रहा था ना हनुमान जी की प्रशंसा करो, वहां आ गए हो। कहें रीछपति सुन हनुमाना, काचुप साध रहे हो बलवाना। लेकिन वो तो राम राम राम। सोचा तारीफ थोड़ी कम हुई है, और बोलो पवन तनय बल पवन समाना, आपका बल पवन के वेग लजा जाए ऐसा बल है। बुद्धि विवेक विज्ञान निधाना, बुद्धि जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, ज्ञानी नामाग्रगण्यम। कोई फर्क नहीं पड़ा, चुप बैठे, करते रहो तारीफ।
पवन तनय बल पवन समाना, बुद्ध विवेक विज्ञान निधाना। फिर बोले कवन सुकाज कठिन जग माई। बताओ कौन सा ऐसा काम है दुनिया में जो आप नहीं कर सकते, दुर्गम काज जगत के जीते। कवन सुकाज कठिन जगमाई, जो नहीं होई तात तुम पाई। फिर भी चुप। हनुमान जी सुनना ही नहीं है, तारीफ करते रहो जितनी करनी है करते रहो। कवन सुकाज कठिन जगमाई, जो नहीं होई तात तुम पाई। फिर बोले जामवंत जी, राम काज लगी तब अवतारा। थोड़ा सा हिले, अच्छा यार ये करने आया था। राम काज लगी तब अवतारा। इतना सुना और राम राम जपना नहीं छोड़ा। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। सुनते ही भयो पर्वताकारा। भयंकर मानो समुद्र के तट पर को सोने की देह खड़ी हो गई, क्योंकि हनुमान जी स्वर्ण शैलावदयम है। जितना रूप बढ़ेगा उतना जैसे मानो सोना बढ़ रहा है। परम रिच भगवान है ये, आज सुखम सोने के है। और जैसे ही सोने के पर्वत के समान खड़े हो गए हनुमान जी, सुनते ही भयो पर्वताकारा। और बस कनक बरन तंते विराजा, मानव पर गिरिन कर राजा सिंहनाद। पांच मुख है ना हनुमान जी के, पंचमुखी है, उनमें एक मुख है नरसिंह का, तो वो नरसिंह वाला मुख ले आए। कब कब कौन से मुख से कथा कहनी है, जैसे अब यहां गर्जने की आवश्यकता है, सिंहनाद करी बारह बारा। और फिर बोलने लगे कहो तो अभी अभी लीला नांग उजलने दिखा रहा। इस पूरे समुद्र को ऐसे छलांग मानो पूरा पी जाऊं पूरा, अभी बताओ तो। लीला नांग उजलने दिखा रहा, सहित सहाय रावण ही मारी। रावण के सब बंदर राक्षसों को मारकर सहित सहाय रावण ही मारी, आने यहां त्रिकूट पारी। जिस त्रिकूट पर लंका बसी है उसको उखाड़ के ले आऊं। अब हनुमान जी से यार ज्यादा हो गया, क्योंकि जामवंत जी देख रहे पहले जगाने से नहीं जाग रहे थे, पहले जगाने से नहीं जाग रहे, अब जाग गए तो इतना भयंकर जाग गए। अब हनुमान जी ने भी सोचा यार ये तो कोई बुद्धिमानी का परिचय नहीं है, किसी बूढ़े के साथ राम जी ने भेजा है और तू उसकी इंसल्ट कर रहा है यार, कम से कम उससे पूछना तो चाहिए। यही फर्क है हनुमान जी में और रावण में। रावण के पास एक सबसे बूढ़ा था माल्यवंत, उसका नाना माल्यवंत अति जरठ निशाचर। और हनुमान जी के पास भी एक बूढ़े थे जामवंत मंत्री अति बूढ़ा। बस फर्क इतना है, रावण ने कभी बूढ़े की मानी नहीं और हनुमान जी ने कभी बूढ़े की टाली नहीं। रावण कभी पूछ के नहीं चलता और हनुमान जी बिना पूछे नहीं चलते। इतना हड़कंप मचाने के बाद इतनी देर में तो बस सीधा टेक ऑफ हो जाता है। लेकिन फिर क्या बोले, अरे जामवंत मैं पूछूं तो ही।
<laughs> मन में जामवंत जी सोच रहे यार सब कुछ तो कह दिया तूने, अब क्या पूछना बाकी रह गया भाई। जामवंत मैं पूछूं तो ही उचित सिखावन दी जाऊं मोही। अब बताओ करना क्या है। जामवंत ने कहा बस एतन करो तात तुम जाई, सीता ही दे कहू सुदियाई। जाओ और सुनो, आप पूछ रहे हो ना तो इतना ही करना, सीता को देखकर लौट आना। अब बताओ जामवंत जी ने पूछ लिया लेकिन मानी। जामवंत जी ने क्या कहा, सीता जी को देखकर आ जाना। ये राक्षसों को भी मार के आए, इन्होंने अशोक वाटिका भी उजाड़ी, इन्होंने लंका भी जलाई। जब माननी नहीं थी तो बूढ़े से पूछा क्यों भाई? तो हनुमान जी, आजकल मैं इसका उदाहरण देता हूँ यूथ को कि जैसे यूथ है, घर में बूढ़े बुजुर्ग है, उनसे कहे पापा एक फैक्ट्री और लगा ले, पापा यार एक स्टूडियो और खोल ले, पापा यार एक थोड़ा और बिजनेस आगे बढ़ा। अरे बेटा इतना ही बहुत है, क्या जरूरत पड़ी है। बूढ़ों ने मना कर दिया, बड़ों ने मना कर दिया, आपने जाकर वो काम कर लिया। और जब वो काम विशाल बन गया, फिर बिठाओ गाड़ी में एक दिन, आओ पापा जरा और ले जाओ, ये देखो ये क्या बेटा आपका ही है, जो आप मना कर रहे थे ना वो पापा कर लिया, देखो कितना। अरे अब आजकल की हमें क्या पता बेटा, हम तो बूढ़े लोग, जो किया वाह। फिर पीठ थपथपाते हैं बूढ़े। जब जामवंत जी ने के मना करने पर हनुमान जी सब कुछ करके आ गए, तो वही जामवंत जी राम जी के सामने जब हनुमान जी को पेश करते हैं तो ये कहते हैं क्या, नाथ पवन सुत कीन जो करनी। इसको पंडित जसराज जी ने आधा घंटा गाया। अपने जीवन में ये चौपाई होनी चाहिए, हे हनुमान जी जो तूने मेरे लिए किया, नाथ पवन सुत कीन जो करनी, सहसहु मुख न जाए सो बरनी। हजारों मुखों से भी मैं राम जी आपको बता नहीं सकता कि ये करके क्या आ गया। ये है श्री हनुमान जी। मौन तो इतने मौन कि मैं बात नहीं करता, और जब बोलते हैं तो इतना बोलते हैं कि रावण ने तो 6 प्रश्न किए सुंदरकांड में। ये प्रभु जी 2 घंटे में कहाँ हो पाएगा। 6 प्रश्न किए रावण ने सुंदरकांड में। कह लंकेश कवन तय कीसा, कई के बल घालई बन कीसा, की दोष वण सुने नहीं मोई, देखूं अति असंग सड़तोई, मारे निश्चर की अपराधा, को सड़तोई न प्राण के बाधा। चुप रहे। 6 प्रश्न सुन लिए उसके, और जब बोलने पर आए तो 6 प्रश्न के सुंदरकांड में 18 उत्तर दिए रावण को। सुन रावण ब्रह्मांड निकाया, पाई जा सुबल बिरचित माया। यहां से बोलना शुरू किया। तो मौन है तो परम मौन है। और जब उत्तर देने पर आए तो उत्तर भी इसलिए दे रहे हैं कि एक गुरु है रावण के, शिव के रूप में, भगवान महादेव के रूप में हनुमान जी गुरु हैं। और अपने चेले को गुरु ये नहीं चाहता कि इसकी नैया डूब जाए। वो तो ये कहते हैं यार तू हाथ जुड़वा ले, हाथ भी जोड़े, विनती करूं जोड़ कर रावण, हाथ पैर जुड़वा रहा हूं तेरे, तू सीता को दे दे, और मैं कहता हूं जा रामचरण पंकज उर्धर हो, लंका अचल राज तुम करो। अगर तुझसे कोई लंका छीन ले, गारंटी मेरी है, मैं तुझे गारंटी देता हूं, लेकिन तू सीता को तो छोड़ दे यार।
इतना समझाता है गुरु। तो हनुमान जी जैसा गुरु कौन है? जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करो गुरुदेव की परम गुरु। तो सकल सुमंगलदायक रघुनायक गुणगान। तुलसीदास जी को लिखना क्या चाहिए सुंदरकांड में? हनुमत गुणगान, लेकिन लिखा क्या? रघुनायक गुणगान। तुलसीदास जी कहते हैं अगर मैंने लिख दिया ना हनुमत गुणगान, तो कितना भी सुंदरकांड पढ़ते रहना, किसी को कोई मंगल वंगल फल नहीं मिलेगा। ऐसे Hanuman chalisa में चतुराई करिए। देखो, श्री गुरु चरण सरोज रज, निजमन मुकुर सुधार, बरनउ रघुवर विमल जसु। बरनउ रघुवर, लिखना क्या चाहिए? बरनउ हनुमत। तुलसीदास जी कहते हैं अगर तुम एक बार बोल के देखो बरनउ हनुमत विमल जस, फिर मांगते रहना सब सुख लहै तुम्हारी सरना। हनुमान जी कहें मांगता रहे। जब हम कहते हैं ना बरनउ रघुवर विमल जस, तो हनुमान जी कहते हैं अच्छा तू राम जी की कथा करने जा रहा है, तो वो चुपचाप बैठ जाते हैं। फिर आप पूरे Hanuman chalisa में तारीफ उनकी कर देते हो और वो तो मौन बैठते हैं, वाह भाई वाह, तूने तो यार पूरी राम कथा सुना दी, चल सब सुख लहे तुम्हारी शरणा, ये भी मिलेगा, और मनोरथ और भी मनोरथ कर ले जा, जो मनोरथ करना है कर ले, मैं पूरा करूंगा। और मनोरथ जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे।
जीवन
राम जी जिसको देते देते हैं वो छिन भी जाता है, लेकिन हनुमान जी जिसको दे देते हैं वो अमिट रहता है।
पर पहले राम जी की पूजा करनी चाहिए, उन्हें पूजना चाहिए।
<laughs> ये बिल्कुल बिल्कुल, वो तभी प्रसन्न होंगे जब आप राम राम करेंगे।
ये एक चीट कोड है, हैक जिसे कहते हैं।